नमस्कार दोस्तों, बीसीसीआई ने भारत और श्रीलंका के खिलाफ तीन वनडे मैचों के लिए कंफर्म और फाइनल स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। तो दोस्तों, अभी भारत और इंग्लैंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की सीरीज खेल रही है, जिसका पहला टेस्ट मैच समाप्त हो गया है और 2 फरवरी से दूसरे टेस्ट मैच का आगाज हो जाएगा। भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे पांच टेस्ट मैचों के तुरंत बाद भारत को श्रीलंका के खिलाफ तीन वनडे मैचों की श्रृंखला खेलने वाली है, जिसका बीसीसीआई ने कंफर्म और फाइनल स्क्वाड ऐलान कर दिया है, जिसमें कई आईपीएल के सितारों को मौका मिला है तो कई सीनियर खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है।
और
इस सीरीज के लिए बीसीसीआई ने केएल राहुल को एक बार फिर से कप्तान बनाया है, क्योंकि इनका कप्तानी में शानदार रिकॉर्ड है। इसी को देखते हुए बीसीसीआई ने एक बार फिर से भारत और श्रीलंका वनडे सीरीज के लिए कप्तानी सौंपी है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गंवाए आपको भारतीय स्क्वाड बता देता हूं।
लेकिन
लेकिन भारतीय स्क्वाड बताने से पहले अगर आप भी है सूर्य कुमार यादव का बहुत बड़े फैन तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को एक दिल से लाइक जरूर करना। तो दोस्तों चलिए फटाफट भारतीय स्क्वाड बता देता हूं। ऋतुराज गायकवाड़, ईशान किशन, तिलक वर्मा, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल विकेट कीपर और कप्तान हार्दिक पांड्या, सूर्य कुमार यादव, शिवम दुबे, रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, अर्शदीप सिंह, शार्दुल ठाकुर और दीपक चहल को मौका मिला है।
तो दोस्त।
तो आपको क्या लगता है श्रीलंका के खिलाफ यह पंद्रह सदस्यीय टीम श्रीलंका को हरा पाएगी या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।